क्या मैं आपको एक ऐसा टॉपिक पढ़ाऊं जो पूरे यूटूब पर नहीं है क्या आप जानते हैं मुच आफ क्या है यानि स्पोकेन इंगलिस में आपको कब बोलना चाहिए मुच आफ अगर आप नहीं जानते हैं तो फिर यह वीडियो आपके लिए है मुच आफ का मतलब होता है रख लेना या ले लेना लेकिन यहां गौर करने वाली बात यह है कि लेने के लिए हम टेक का इस्तिमाल करते हैं या रखने के लिए हम कीप का इस्तिमाल करते हैं तो फिर हम मुच आफ का इस्तिमाल क्यों करें तो फ्रेंट्स मैं आपसे कहूंगा म कोई समान फिरी में ले लेना या कोई चीज बिना कोई चीज चुकता किये रख लेना जैसे अक्सर आप YouTube पर देखे होंगे अगर कोई teacher या अगर कोई YouTuber बहुत famous है तो दूसरे YouTuber बिना उसके permission के या बिना उसको कुछ दिये उसका नाम रख लेते हैं या उसका channel का title रख लेते ह हैं तो यहां पर आप take या keep का इस्तिमाल न करें बलकि आप बोले much of लगता है आप समझे नहीं आए कुछ examples देखे ताकि आप इस बात को आसानी से समझ सकें जैसे माल लीजी अगर आपको कहना हो जादा views पाने के लिए वह मेरा नाम रख लिया तो इस sentence के लिए आप बलकि मैंने बोला much of और इस sentence का sense है कि उसने बिना कुछ चुकता किये बिना कुछ दिये यानि free में ऐसा कर लिया मानने जिए आपका दोस्त आपका laptop free मिले कर चला जाता है यानि उस laptop के बदले आपको कुछ नहीं देता है तो आप यहां पर कह सकते हैं my friend much of my laptop यानि मेरा दो मुफ्त में मेरा मुबाइल ले गई तो इस sentence के लिए आप कहेंगे see much of my mobile यानि वह मेरा मुबाइल मुफ्त में लेकर चली गई free में लेकर चली गई यानि उसने उसके बदले कुछ दिया नहीं तो friends उमीद करता हूं कि आपने much of को शांदार तरीके से सीखा कि जब कभी भी आपको कहना हो कोई इंसान किसी से कोई समान free मिले गया मुफ्त मिले गया यानि वह इंसान उस समान के लिए कोई चुकता नहीं किया यानि कोई payment नहीं किया तो यहाँ पर आप बोलेंगे much of यहां मैं आपको बता दू कैसे बहुत सारे advanced structure जानने के लिए आपने application को install कर सकते हैं जिसका link मैंने description में दिया हुआ है फिर मिलेंगे कुछ और अच्छे lessons के साथ अब तक के लिए